Hello guys, good afternoon. So आज का जो वीडियो मैं बनाने वाला हूँ, यहाँ पर मैं दो तीन चीज़ें आप लोगों को समझाने वाला हूँ। यहाँ पर किस तरीके से मार्केट ने बिहेव किया वो सारे के सारे चीज़ थोड़ा सा हम लोगों को समझना जरूरी है। एक नंबर तो जो मॉर्निंग का पहला कैंडल बनता है वो डब्ल्यूआरसी नहीं मिलता है, ठीक है। उस पर यहाँ पर क्या दिखता है, विक बना होता है नीचे की तरफ, राइट, एक लंबी सी कैंडल बनती है। लेकिन वहाँ पर जो हमारा पहला एंट्री होता है उस एंट्री नियर टू नियर जो आया था उस एंट्री मैक्स टू जो लेवल था वो करीबन ठीक इसी एरिया के आसपास हम लोगों ने बाइंग का पोजीशन बना लिया था, राइट, इस एरिया के आसपास बाइंग का पोजीशन बना लिया था, ठीक। जो कैंडल था वो करीबन नाइन थर्टी को, नाइन थर्टी का कैंडल पे मैंने बाइंग का पोजीशन बनाया था इस जगह के आसपास। लेकिन देखोगे उसके बाद ही इस जगह के आसपास मैंने अपना स्टॉप लॉस को ले लिया एंड उसके बाद देखो थोड़ा सा गया उसने, लेकिन फिर घूम के आके उसने बड़े एसएल ले लेता। तो मेरा जो प्लान था ही नहीं यार, यहाँ पर फाइव मिनट पे अगर देखेंगे तो फाइव मिनट पे यहाँ पर डब्ल्यू आर सी मिसिंग आ रही थी, राइट, फाइव मिनट पे यहाँ पर डब्ल्यू आर सी मिसिंग आ रही थी, तो जिसके वजह से मैंने अपनी पोजीशन को भी एग्जिट किया। लेकिन जो दूसरी एंट्री मिली मुझे, देखो यार कितनी बेहतरीन तरीके से इस कैंडल ने इस लो को ब्रेक किया था, इस एरिया को ब्रेक करके गया था इस कैंडल ने, राइट। तो जैसे ही इस एरिया ब्रेकआउट होता है मैं यहाँ पर फिर से अपना पोजीशन बनाता हूँ कॉल के साइड की तरफ एंड यहाँ पर मेरा one is to one target भी हिट होता है। नियर टू नियर मुझे यहाँ पर जो टारगेट मिलती है जो एकदम सिक्सटी सेवन पॉइंट के आसपास मुझे यहाँ पर मिल जाता है, राइट। और छोटा सा एसएल भी यहाँ पर देखने के लिए मिला था चौसठ, क्योंकि देखो हर एक जो ट्रेड मैंने लिया था पीडीएल के पास से, राइट। तो यहाँ पर दिख रहा था जो यार बहुत अच्छे तरीके से ट्रैप हुआ है, ओनली एंड ओनली 36 पॉइंट का एसएल था एंड 36 पॉइंट की एसएल पे यहाँ पर मुझे 60-70 पॉइंट के आसपास यहाँ पर मिल गया था। लेकिन क्या होता है मार्केट पे मैं one is to one booking के बाद, यहाँ पर जो one is to one booking के बाद इस जगह के आसपास, तो फिर मुझे यहाँ पर उल्टा मार्केट आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे फिर यहाँ पर मुझे स्टॉप लॉस को एक्सेप्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो अभी मैं अपना प्रॉफिट के तरफ जाता हूँ, पीएनएल के तरफ जाता हूँ, वहाँ पर मैं क्या चीज़ हुआ था वो सारे के सारे चीज़ें मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। ये जो कॉल का पोजीशन दिख रहा था यहाँ पर मैंने दो बार दो बार ट्रेड किया था, थ्री लॉट थ्री लॉट करके, जिसके वजह से मुझे यहाँ पर आ, जो एसएल आई थी, जो पहला ट्रेड जो हुआ उस पर तो एसएल हिट हुआ, राइट, जो फास्ट ट्रेड था उस पर तो एसएल हिट हुआ था। एंड सेकेंड ट्रेड जो था कॉल साइड की तरफ ए एस एल हिट हुआ था एंड सेकेंड ट्रेड जो था फिर घूमते हुए आके मेरे को यहाँ पर एस एल हिट हुआ, राइट। तो अभी देखो जो तीसरा ट्रेड तीसरा ट्रेड मैंने लिया था वो मैंने लिया था नियर टू नियर करीबन जो लेवल हमारा नीचे की तरफ था वो जब 200 लेवल को ब्रेक किया था, राइट, वो कौन सा 200 लेवल था, आज का दिन का लो था, राइट, आज का दिन का लो। इस एरिया को उसने जैसे ही ब्रेक किया, अभी इस वन मिनट के आसपास मैंने अपना पोजीशन को बनाया था, जिसके लिए मुझे मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पर देखने के लिए पड़ा था, करीबन इस एरिया के आसपास मेरा स्टॉप लॉस था, राइट। एंड उस स्टॉप लॉस के हिसाब से मुझे यहाँ पर जो रिटर्न आप लोगों को दिख रहा है, प्रॉफिट यहाँ पर दिख रहा है, क्या दिख रहा है यहाँ पर प्रॉफिट, अगर मैं दिखाऊँ आप लोगों को, राइट, यहाँ पर प्रॉफिट दिख रहा है करीबन जो 1387 1400 के आसपास जो प्रॉफिट वो बुक होता है, राइट। तो ये जो प्रॉफिट यहाँ पर बुक होता है, अभी देखो यहाँ पर वन इस टू वन बुक करने के बाद जब मुझे वन इस टू टू मिलता है तब मैं यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करता हूँ फुल्ली, क्योंकि यहाँ पर मेरा देखो जो जोन था ना, ये जो जोन आप लोगों को पड़ा है वो वीकली लो के आसपास से जोन था, ऑलरेडी ये जोन रीच हो चुका था, राइट। तो यहाँ से मुझे जो टारगेट देखने के लिए मिला था वो करीबन नियर टू नियर जो था वो करीबन हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट के आसपास ही था। छोटी सी टारगेट था क्योंकि एरिया भी छोटा है, राइट। इतना कोई बड़ा लंबा एरिया नहीं है जहां पर मुझे बहुत बड़ा लंबा टारगेट मिल जाए, क्योंकि यहाँ पर कॉन्जेस्टेड एरिया भी है। और अगर मैं जैसे बोला था कौन सा एरिया था वो, जो 52,000, मेरा जो फर्स्ट मैसेज था आप लोगों के लिए, जो 52,000 से लेके 58,000, 51,800 तक, इस एरिया तक से लेके इस एरिया तक, ये बहुत अच्छा खासा एक बायर का जोन है, ठीक है। तो देखो अभी यहाँ पर आके मार्केट ने साइडवेज हो चुका है पूरा, लेकिन चीज जो आपको समझना बहुत जरूरी है, राइट। स्टॉक मार्केट पे हर दिन प्रॉफिट कमाना एक कभी हमारा मेंटालिटी नहीं हो सकता। स्टॉक मार्केट पे हर दिन प्रॉफिट कमाऊंगा मैं, ये इस तरीके से अगर आप सोचोगे चीज़ों को तो आपके लिए चीज़ें बहुत बहुत ही तो आपके लिए चीज़ें बहुत ही मतलब गंदी होने वाली है, क्योंकि आपको क्या करना है, हमेशा आपको अपना जो पीएनएल को है, पीएनएल को आपको प्रॉपरली मैनेज करते हुए चलना है, आपका क्वांटिटी को राइट तरीके से मैनेज करना है, अंडरस्टैंड।
एनबीएफसी स्पेस में से मैक्स फाइनेंशियल।
सो चीज़ें जो करनी है ना, आप देखो मेरा जो पहला एंट्री था उस पर कितना लॉट था, यहाँ पर आप देख पाओगे करीबन मेरा थ्री लॉट्स थ्री लॉट्स करके था, राइट। लेकिन जब मेरा जो नीचे वाला पी साइड का एंट्री रहा तो उस पर देखो मैंने दो लॉट पे चला गया। क्यों था? क्योंकि देखो यार आपको अपना लॉस को हमेशा क्या ध्यान में रखना है, आप क्या अपना जो कैपिटल है कितना 69,000 70,000 के आसपास कैपिटल यहाँ पर प्रेजेंट है, राइट। तो सेम कैपिटल के ऊपर डिपेंड होके अगर मैं यहाँ पर फिर से और एक उल्टा लॉट ले लेता, यार मेरा जो लॉस रहता वो करीबन और तीन दो तीन हजार के आसपास, तीन हजार के आसपास चला जाता। सो आपको मार्केट पे हमेशा ट्रेड करते हुए जाना है, ना कि कोई कैपिटल को रिस्क लेते हुए, राइट। आपको प्रॉपरली देखो, मैंने क्या कल भी मैं क्लास के अंदर क्या बोल रहा था, setup ओरिएंटेड पर्सन हो जाओ, setup ओरिएंटेड पर्सन हो जाओ। आपको मार्केट कभी धोखा देने वाला है ही नहीं, मार्केट धोखा देगा ही नहीं। तो देखो अभी क्या है, छोटी सी पड़ा हुआ है थ्री हंड्रेड रुपीज के आसपास, देखो मार्केट ने अभी इधर गिरा है, गिर के देखो ये पूरा साइडवेज होके इधर बैठा हुआ है, प्योर साइडवेज होके इधर बैठा हुआ है। सो अंडरस्टूड ना किस तरीके से हमें अपना जो चीजें सॉल्व करनी चाहिए, क्योंकि देखो आपको हर दिन मतलब मार्केट भी आपके साथ गूगली फेंकेगा, आप वहां पर ट्रेड तो आपको लेना पड़ेगा ना, जहां पर आपका setup आ रहा है उस जगह के आसपास आपको ट्रेड लेना ही पड़ेगा। लेकिन आप विदाउट ट्रेड लेते हुए आप अगर बोलोगे नहीं यार मैं इधर नहीं लूंगा उधर लूंगा, इस तरीके से नहीं हो पाएगा, राइट। आपको setup लेना पड़ेगा। और देखो यहाँ पर वन इस टू वन भी दिया, तो देखो इसी तरीके से कभी कभी setup जो देता है ना, कभी कभी तो यार मतलब इतना स्पाइक देगा आपको ट्रैप होने के बाद आप मतलब समझ से बाहर है, राइट। तो इसीलिए मैं बोल रहा था अगर आप हमेशा अपना setup को बाइबल कुरान जो भी आप मानते हो उसको मान के चलोगे, राइट, तो आपके लिए कभी भी मार्केट धोखा नहीं देगा, अंडरस्टूड। सो इसीलिए देख पा रहे हो, मैं भी देखो यार, मैंने भी यार मेरे को setup के ऊपर इतना बिलीव है तो इसीलिए मैं लाइव वीडियो कर पाता हूं आप लोगों को समझाने के लिए। भाई आज का जो दिन था वो कुछ ट्रिकी तरीके से मार्केट ने बिहेव किया, राइट। उस ट्रिकी तरीके को हम लोगों को समझना जरूरी है, अंडरस्टूड। तो मार्केट ने पीडीएल के पास आके बहुत अच्छे तरीके से गेम खेला, थोड़ा बहुत बायर को भी यहाँ पर एक्टिव करवाया, वन इस टू वन दिया, फिर उसने डे लो को ब्रेक किया एंड उसके बाद उसने यहाँ पर फिर वन इस टू वन दिया, फिर देखे उसने साइडवेज हो गया। सो अंडरस्टूड ना, हमें अपना कैपिटल को हमेशा सेफ रखते हुए, बॉल हर दिन आने वाला है, बॉल हर दिन आ रहा है, ठीक है, तो इसीलिए कैपिटल को सेफ रखते हुए हमको क्रीज पे हमेशा बने रहना है, ना कि मेरा वो पहला दो ट्रेड मेरा लॉस हो गया था, अरे यार तीसरा ट्रेड मुझे मिला है मैं उसका चार गुन क्वांटिटी और कर देता हूँ। नो नो, मैंने बार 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 आप लोगों का जो साइकोलॉजी सेशन है वहां पर मैंने बोला था, अरे यहीं पे ही आप लोगों की क्या होती है, दुख हो जाता है, मतलब यहीं पे ही सब कुछ खत्म हो जाती है, अंडरस्टूड ना। सो आपका एक दिन ट्रेडिंग का करियर नहीं हो सकता, इस पे जिंदगी भर आपको काम करते हुए जाना है, बस रिस्क मैनेजमेंट को ध्यान में रखते हुए। So I hope you understood. मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही था, आप लोग समझ पाओ चीज़ों को, क्या हो रहा है मार्केट में और किस तरीके से उस चीज़ों को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। So thank you and bye bye for watching for this video video and bye bye.